दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। अ, दोस्तों ये लेखपाल के लिए mocktest, अ, एक है, ठीक है, प्रैक्टिस सेट है ये। बेसिकली, अ, इसमें, अ, सारे क्वेश्चंस हैं, लगभग 75 क्वेश्चंस के आसपास हैं, ठीक है। लेकिन इसमें मैथ्स और रीजनिंग वाले नहीं हैं क्योंकि उसको सॉल्व कराने में बहुत टाइम लग जाएगा, तो इस वजह से वीडियो बहुत लंबा ना हो, तो छोटा और क्रिस्प वीडियो होना चाहिए, नॉल-, नॉलेजेबल, क्योंकि मैथ्स जो है आप सॉल्व करेंगे, मेरे बताने से कुछ नहीं होगा। अगर आप सॉल्व करते हैं मैथ्स तो आपको वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। हाँ, ये जो जीएस वाला पार्ट है और अदर जो सिलेबस, अ, रिलेटेड है उसको मैं अभी करवा रहा हूँ इसमें, तो ये सीरीज चलती रहेगी। ये, ये यूथ वाली, अ, बुक है, ठीक है, उसी का ये पहला mocktest है, ये जो, अ, ये जो, अ, यूथ कंपटीशन टाइम्स है ना, उसी की है ये, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं इसे। बहुत सारी चीज़ें हैं, बड़ा, म, बढ़िया मतलब स्टैंडर्ड लेखपाल वाले स्टैंडर्ड का है ये, यूपी ट्रिपल एस सी के स्टैंडर्ड का है ये। तो इसको, अ, सॉल्व कीजिए और अपने जो मार्क्स हैं बताइएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले, ठीक। चलिए देखिए, धीरे धीरे में कौन सा समास है, तो ये अव्ययीभाव समास है। अव्ययीभाव समास, ठीक है। अव्ययीभाव समास में क्या होता है, जिस, अ, समास का प्रथम पद प्रधान हो, अव्यय भी हो तथा दूसरा पद संज्ञा हो, संज्ञा हो, ठीक है, तो वो क्या होता है, अव्ययीभाव होता है, ठीक। तो ये अव्ययीभाव है, जैसे एक एक यानी एक के प्रति एक, ठीक। तो ये सब चीज़ें ऐसे हो गया। अभी इसी में, अ, जिसमें जो है, अ, दोनों पद प्रधान हो वो द्वंद्व समास हो जाता है। द्वंद्व समास कौन, कौन सा है, जो जिसमें दोनों पद समान, अ, समान होते हैं या विशेष होते हैं, ठीक है, तो वो प्रधा-, प्रधान होते हैं, तो वो द्वंद्व समास होता है। जैसे भाई बहन हो गया, माता पिता हो गया, तो ये क्या हो गया, द्वंद्व हो गया, ठीक है। अ, अब ये जैसे कर्मधारय वाला है, तो कर्मधारय में क्या है कि जैसे जिस शब्द का प्रथम पद विशेषण हो, ठीक है, प्रथम पद विशेषण हो और द्वितीय पद जो है वो संज्ञा, ये हो, संज्ञा हो यानी विशेष्य हो, जैसे परमेश्वर, ठीक। तो परमेश्वर क्या है, ये कौन सा समास है, कर्मधारय। परम धन ईश्वर यानी परम है जो ईश्वर, इस तरीके से, ठीक है। तो ये क्या हो गया, अ, कर्मधारय समास। चलिए ऐसे आपको बता दिया थोड़ी जानकारी के लिए। धनुर्बाण, अब देखिए धनुर्बाण ये दोनों पद इसमें, अ, वो हैं, समान हैं, ठीक है, मतलब दोनों पद इसमें प्रधान है, संज्ञाएं और विशेषण जो भी होगा वो दोनों पद समास, तो वो क्या कहलाएगा, अभी ऊपर मैंने बताया था आपको, द्वंद्व समास, ठीक है। तो धनुर्बाण, धनुर और बाण, और का बोध होता है बीच में, इनके और का बोध होगा, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे राम लक्ष्मणों, ठीक, तो वो हो गया राम और लक्ष्मण, तो और जहाँ पे बीच में आएगा वो द्वंद्व समास होगा, ठीक। चलिए इनमें से शत्रु का पर्यायवाची, अ, कौन सा नहीं है, तो देखिए इसमें से कौन सा नहीं है, अहि नहीं है, बाकी सब है। अरि है, दुस-, अ, बैरी है, रिपु है। अहि किसका है, ये सांप का है, ठीक। कौन सा शब्द इन-, इंद्र का पर्यायवाची नहीं है, तो इसमें सब है, ये पुरंदर है, माघवा है, शक्र है, बट ये गणाधि, गणाधिप नहीं है, ठीक। चलिए स्पृश्य का विलोम क्या होगा? अस्पृश्य, ठीक, तो ध्यान रखिएगा इसको। ध्वंस का विलोम क्या होगा? तो ध्वंस का विलोम होता है निर्माण, यानी ध्वंस मतलब गिरा देना, विनाश कर देना, तो निर्माण, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो देखिए तत्सम इसमें कपाट सही है, कीटक भी सही है, कीटक कीड़ा का कीटक होता है, कुंभकार हो गया ये भी सही है, कूची, कूची का ये कुर्चिका होता है, ठीक है, क्या होता है? कुर्चिका, याद रखिएगा इसको, ठीक। लवण का तद्भव क्या होगा? तो नोन, गाँव वगैरह में बोलते हैं नोन देना, तो वो वो हाल है, ठीक। तो ये आप उसको उसी तरीके से ध्यान में रख सकते हैं। दो या दो से अधिक अत्यंत समीपस्थ वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? तो वो क्या कहलाता है? ये संधि कहलाता है, ठीक, याद रखिए इसको। संहार, संहार का संधि विच्छेद क्या होगा? समधनहार, संहार, ठीक, याद रखिएगा इसको, ये बहुत ऐसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऐसे ही आते हैं प्रश्न, ठीक है, इनको आप ध्यान में रखेंगे तभी जो है आपका प्रश्न सही होगा। ये कौन सी संधि होगी इसमें? ये जो संधि दिख रही है कौन सी संधि होगी? ये होगी व्यंजन संधि। व्यंजन क्या मतलब ये हुआ जहाँ पे आप लास्ट शब्द ये जो है व्यंजन होगा, ठीक है, तो वो ये कहलाएगा, ठीक है। चलिए, समधन हार, ये व्यंजन संधि है, ठीक है, जिसका संहार मतलब संपूर्ण विनाश, ठीक। चलिए, गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले को क्या कहते हैं? अंतेवासी, याद रखिएगा, ठीक है। उच्च कुल में पैदा हुआ व्यक्ति क्या होता है? कुलीन कहते हैं उसको, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फटाफट देखते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे इसमें। अंधे के हाथ जो है बटेर लगना, यानी किसी अयोग्य व्यक्ति को महत्वपूर्ण वस्तु प्राप्त हो जाना, यानी इसका आंसर क्या होगा? बी, ठीक। गांठ का पूरा होना, गांठ का पूरे पूरा होने का मतलब है कि मतलब मालदार होना, ठीक है, सही सही शब्दों में जो दिया है <laughs> सही दिया है, मालदार होना। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो देखिए इसमें से शुद्ध वाक्य अगर ढूंढेंगे तो ये बाकी सभी तो ऐसे ही हैं, लेकिन अगर घृणित के साथ जैसे छी लगा हुआ है तो ये सही है, ठीक है, बाकी सब में आह वाह ओह है तो वो सही नहीं है, ठीक है। शब्दानुक्रम में सही वाक्य देखिए कौन सा है, तो वह आदमी गरीब था, ठीक है, वह आदमी गरीब था, यही सही लग रहा है, बाकी तो वह गरीब आदमी था, वह था, वह गरीब आदमी था, गरीब वह आदमी, तो ये सब तो ऐसे ही गलत है। इनमें से कौन सा पुल्लिंग नहीं है? तो ऐसे सीधे ही आपको बचपन होता है, समुद्र होता है, कंबल है या होता है, वायु चलती है, तो ये पुल्लिंग नहीं है, ठीक है, तो इसलिए इसमें वायु जो है स्त्रीलिंग है, ठीक, तो याद रखिएगा इसको, इस हिसाब से आप प्रश्नों को हल करें, ठीक। चलिए गौ, गौ शब्द के आशय क्या है? गाय, ठीक है, तो गाय का, गाय क्या है? ये इसका जो ये होता है मतलब गाय, गाय यानी कि इसका बहुवचन बन सकता है, गायें, गायें होती हैं ना, गायें जा रही हैं, बहुत सारी गायें, तो वो गायें होती हैं, तो ये एक वचन है। गौ, गौ बोलते हैं ना, गौ माता, तो वो एक वचन है। क्रियापरक व्याकरणिक कोटि चिन्हित कीजिए, तो इसमें से कौन सा है क्रियापरक व्याकरणिक कोटि, किसको बोलते हैं? वो कारक को बोलते हैं। व्याकरणिक कोटि जो है क्रियापरक, वो कारक होता है, ठीक है, वो कारक कहलाता है। व्याकरण की वह कोटि जिसमें क्रिया निहित हो वो कारक कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो इसमें से देखिए शुद्ध शब्द कौन सा है? अंत्याक्षरी, ठीक है, अंत्याक्षरी याद रखिएगा। ऐसे ही निम्न में शुद्ध रूप कौन सा है? तो इसमें से शुद्ध रूप कौन सा है? प्रदर्शनी, प्रदर्शनी, सिनी नहीं सनी, प्रदर्शनी, ठीक, ये यानी कि ये हो गया, ठीक। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हंस की जगह प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? देखिए हंस मतलब सूर्य भी होता है, हंस जो है वो सफ़ेद भी होता है, ठीक है, हंस अमृत की जगह पे यानी इसकी जगह पे नहीं प्रयुक्त हो सकता। योगी भी होता है, श्वेत भी होता है, ये सारे होते हैं, ये नहीं होता, यानी कि इसका आंसर जो होगा होगा डी, ठीक है, याद रखिएगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए गद्यांश ये है, आप पढ़ लीजिए इसको, गद्यांश मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप गद्यांश इसको पढ़ लीजिए होल्ड करके, और उसके बाद फिर इसके जो आंसर्स हैं वो मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। तेईस में पूछा है, तेईस में पूछा है उपयुक्त अवतरण का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा, इसमें पूछा है शीर्षक। तो देखिए जो भी आप उसका जिस्ट जब पढ़ेंगे एक बार दो बार तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या पूछ रहा है उसमें। तो कार्य तत्परता के बारे में बात हो रही है यहाँ पे कि तत्परता कितनी होनी चाहिए, किस हिसाब से होनी चाहिए, वही यहाँ पे दिया गया है। चौबीसवें में देखिए क्या बताया गया है कि जीवन में सफल सिद्ध होने के लिए आवश्यक उपादानों में से एक प्रमुख उपादान क्या है, तत्परता, ठीक है, याद रखिएगा इसको। पच्चीस का देखिए पूछा है कि उचित संक्षेपण कौन सा होगा, तो संक्षेपण मतलब थोड़े में अधिक बात कहना। ये देखिए जैसे इतना ही बातों में वो पूरे उसका सारांश दे दिया है और कुछ छूटा भी नहीं, तो ये हो गया इसका आंसर हो गया बी, इसको आप पढ़ लीजिएगा इसको भी, ठीक है। चलिए देखिए अभी नेक्स्ट आ जाते हैं यहाँ से जीएस वाला पार्ट, अभी उसमें हिंदी और वो ख़त्म हो गया, अभी जीएस वाला पार्ट देखिए। हड़प्पा सभ्यता के एक स्थल लोथल की खुदाई किसने, किसके नेतृत्व में हुई थी? तो एस आर राव के नेतृत्व में हुई थी, याद रखिएगा। दयाराम साहनी ने किसकी, किसको ये किया था, इनके नेतृत्व में किसका खनन किया गया था? तो हड़प्पा का ही खनन किया गया था। और मोहनजोदड़ो राखाल दास बनर्जी। आर एस बिष्ट ने किसका किया था? आप कमेंट करके बताइए आर एस बिष्ट ने कहाँ किस स्थल का किया था खनन। निम्नलिखित में से किस शासक की मृत्यु उसके पुस्तकालय से गिर, सीढ़ियों के गिर, गिरकर हुई थी? तो वो हुमायूं है, जो सीढ़ियों से गिर करके उनकी मृत्यु हो गई थी। चंद्रशेखर आज़ाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? तो ये इलाहाबाद जो ये है ना अल्फ्रेड पार्क बोलते हैं उसको, अल्फ्रेड पार्क ना, वहीं पे हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा। अभी तो उसका नाम बदल दिया गया है, अल्फ्रेड पार्क की जगह पे वो चंद्रशेखर आज़ाद पार्क कर दिया है।
और अच्छा सही भी किया है, ठीक है। निम्नांकित में से द इंडिपेंडेंट के समाचार पत्र किसने, संस्थापक कौन थे? मोतीलाल नेहरू, द इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो या, याद रखिएगा आप, मैं कहीं अगर टिक नहीं लगा रहा हूँ तो बोल दे रहा हूँ, आप उसको समझ लीजिएगा, ठीक है। इसमें जैसे ये इलाहाबाद हो गया, प्रयागराज है अभी तो, इसमें यहाँ पे हुमायूं, ठीक है। तो जहाँ पर मैं बोल नहीं रहा हूँ या टिक नहीं लगा रहा हूँ तो आप उसको, मैं बोल रहा हूँ, आप समझ लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं लगा दूँ। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 1932 में ग्रेट ब्रिटेन के किस प्रधानमंत्री ने सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की थी? तो जो सांप्रदायिक पंचाट था वो ये रैमजे मैकडोनल्ड थे, इन्होंने 1932 में किया था, इसकी घोषणा की थी। और उसी के बाद फिर जो गांधी जी थे यरवदा जेल में, उन्होंने आमरण अनशन प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। फिर गांधी जी और अंबेडकर के बीच जो है पूना पैक्ट होता है, तो ये सब उसी समय की घटनाएँ हैं। भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो टिहरी, टिहरी डैम है, ठीक है। ये विश्व में सबसे, मतलब आठवां सबसे ऊंचा बांध है ये, ठीक, याद रखिएगा इसको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? तो जोजिला दर्रा जो है वो लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। किसको जोड़ता है? लेह और श्रीनगर को। इनमें से कौन सी नदी भारत में पश्चिम दिशा में नहीं बहती? तो पश्चिम दिशा में कौन सी नहीं बहती है? तो ये देखिए कृष्णा है जो इधर ही आती है पूर्व में, यानी ये बे ऑफ बंगाल में गिरती है, बाकी सब उधर ही जाती हैं, ठीक है। साबरमती, नर्मदा, लूनी, ये सब पश्चिम में बहती हैं। भारत की तीन महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत हिमालय स्थित मानसरोवर झील के निकट है, बताइए कौन सी नदियां हैं? तो देखिए उसमें ब्रह्मपुत्र है, सतलज है और सिंध, ये तीनों नदियों का उद्गम लगभग लगभग एक ही जगह से है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा अंतर उन पर, तो इसीलिए वो दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा देश कुल क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे विश्व में पांचवें स्थान पर है? तो ब्राजील है पांचवें स्थान पर। पहले स्थान पे कौन सा है? रूस, ठीक है। दूसरे पे कौन सा है? कनाडा, ठीक है। तीसरे पे कौन सा है? यूएसए है। चौथे पे कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। पांचवें पे ब्राज़ील है और ये अपना जो भारत है वो सातवें नंबर पे है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। भारत का जो संविधान है, भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? जो लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, लेकिन अपनाया कब गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसको ध्यान में रखिएगा, कंफ्यूजन ना हो, ठीक। चलिए, कौन सी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए प्रावधान करता है? तो अनुसूची पाँच और छः ही हैं जो एस सी एस टी से रिलेटेड हैं, ठीक है। एस सी एस टी मतलब शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट ट्राइब, ठीक है, ये सब जो भी हैं एस सी एस टी से। इनमें से कौन सा भारत बैंकिंग, भारत में बैंकिंग क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधारों में से एक नहीं है? तो इसमें से कौन सा है जो नहीं है? तो ये वर्धित एस एल आर जो है ये नहीं है, बाकी तो है ही है इसमें सारे, ठीक है। उस केंद्र सरकार के विकास व्यय में क्या शामिल नहीं है? तो रक्षा व्यय जो होता है वो विकास में नहीं होता है, वो देश की सुरक्षा के लिए होता है, तो इसलिए इसको विकास व्यय में ऐड नहीं किया जाता।
ठीक है, यहाँ से देखिए साइंस वाले क्वेश्चंस, इसमें पूछा गया है कि करंट जो है उसका एसआई यूनिट क्या है, तो एम्पियर, आप बहुत बार पढ़ा होगा। जंग लगने से क्या होता है, जंग लगता है तो जो लोहा होता है उसका भार बढ़ जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पीयूष ग्रंथ से नहीं स्रावित होता, तो इसमें सेक्रेटिन है जो कि नहीं होता है, बाकी ये तीनों होते हैं। ये सेक्रेटिन कहाँ से होता है, ये आमाशय से, डुओडेनम के उससे होता है, ठीक, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु जनित रोग है, तो इसमें देखिए आपको देखने से समझ में आ जाएगा, मलेरिया नहीं है, बैक्टीरिया से नहीं होता, एड्स भी नहीं होता है, गोल क्रीम गोल क्रीम ही है, नहीं होता। कुष्ठ रोग एक ऐसा है जो कि बैक्टीरिया से होता है, ठीक है, और ये मतलब क्या बोलते हैं कि ये जब अगर आप कुष्ठ रोग के साथ, कुष्ठ रोगी के साथ बहुत दिनों तक रहेंगे तो संपर्क में रहने से ये बढ़, मतलब आपको भी हो सकता है, ठीक है, लंबे समय तक, एकदम से नहीं। हाँ, संक्रामक रोग होता है ये, लेकिन एकदम से नहीं फैलता है। अगर आप काफ़ी दिनों तक उनके साथ रह रहे हैं तो हो सकता है आपको भी। विडाल जो टेस्ट होता है वो किसके लिए होता है, टाइफाइड के लिए होता है, याद रखिएगा। एलिजा टेस्ट किसके लिए होता है, आप कमेंट करके बताइएगा। उत्तर प्रदेश में कौन सा शहर, शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में माना जाता है, तो ये कानपुर, ठीक, इसी को मैनचेस्टर ऑफ यूपी बोलते हैं। मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं, अहमदाबाद को, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और बोस्टन ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं, उसको, उसे भी ये अहमदाबाद को ही बोलते हैं, ठीक है, बोस्टन ऑफ इंडिया, भारत का बोस्टन। देखिए मेला और इसको ये मिलाने के लिए इस तरीके से यूपी पीसीएस में और इन सब में बहुत बार पूछा पूछा जाता है ये प्रश्न, मतलब एकदम फेवरेट क्वेश्चन है ये। देखिए पशु मेला कहाँ होता है, ये बटेसर में, ठीक है, याद रखिएगा इसको। पशु मेला जो चलता है वो ये बटेसर में, ठीक है। गोविंद साहब मेला जो है अम्बेडकर नगर में, माघ मेला आपको पता है प्रयागराज में लगता है, ध्रुपद मेला वाराणसी में लगता है। तो अगर इस हिसाब से देखेंगे तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक। सितंबर 2021 में किसके द्वारा national single window system launch किया गया था, तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, पीयूष गोयल द्वारा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। 2021 में 20 से 26 सितंबर के मध्य वाणिज्य मंत्रालय द्वारा कौन सा सप्ताह मनाया गया था, तो इसमें से कौन सा सप्ताह मनाया गया था, तो इसमें देखिए ये वाणिज्य सप्ताह मनाया गया था उस समय, ठीक है, 20 से 26 सितंबर 2021। सितंबर 2021 में भारत सरकार ने मानसिक या शारीरिक रूप से दिव्यांग व्यक्तियों के पारिवारिक पेंशन के लिए आय सीमा कितने प्रतिशत तक बढ़ा दिया, 30% कर दिया है, ठीक है, याद रखिएगा। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय ने किस नाम से वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत की प्रथम अखिल भारतीय हेल्पलाइन शुरू की है, तो एल्डर लाइन। ये एल्डर लाइन क्या है, one four five six seven, तो फोर फाइव सिक्स सेवन याद रखिए, एक आगे लगा दीजिए, ठीक है, तो ये एल्डर लाइन हो गई।
प्रत्येक वस्तु प्रतीक्षा कर सकती है किंतु कृषि नहीं, ठीक है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये बोला था। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? तो ये एक मई 2016 को प्रारंभ की गई थी। अभी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0 ये कहाँ से शुरुआत की गई थी? ये महोबा से, याद रखिएगा आप, ये भी प्रश्न हो सकता है कि पूछ लें, तो याद रखिएगा कहाँ से उज्ज्वला 2.0 ये महोबा में शुरुआत की गई थी। गेहूं में प्रोटीन कितना होता है? तो ये 12% होता है, ये 8 से 15 के आसपास होता है। भारत में कुल कितने गांव हैं? तो ये छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस गांव, ठीक है, याद रखिएगा इसको, जनगणना 2011 के अनुसार। उत्तर प्रदेश का मलिहाबाद किसके लिए फेमस है? दशहरी आम के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। उत्तर प्रदेश के किस जिले में पुरुषों से महिलाओं का सर्वाधिक ये अनुपात सर्वाधिक है, यानी लिंगानुपात कहाँ पर सबसे ज़्यादा है? तो ये जौनपुर में है, ध्यान रखिएगा, जौनपुर में सबसे ज़्यादा है। उसके बाद आजमगढ़ है सेकंड नंबर पे, आजमगढ़ के बाद देवरिया तीसरे नंबर पे है, और चौथे नंबर पे है ये अपना क्या बोलते हैं सुल्तानपुर, ठीक, तो याद रखिएगा ये पहले नंबर पे तो ये है जौनपुर, फिर आजमगढ़, फिर देवरिया, ठीक है, याद रखिएगा। कई बार आगे सामने देख कर मैचिंग में दे देंगे तब कंफ्यूजन हो जाएगा आपको। अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत सामान्य श्रेणी लाभार्थियों के लिए उपलब्ध कराई उपलब्ध इकाई लागत प्रतिशतता एवं अधिकतम आर्थिक सहायता कितनी सब्सिडी है, कितनी सब्सिडी देंगे धनराशि, तो 25% है जो ये लागत प्रतिशतता उपलब्ध इकाई का, और अधिकतम सहायता जो दी जाएगी वो पचहत्तर सौ की दी जाएगी। कौन सी उपभाषा राज्य के पश्चिमी भागों यानी रोहिलखंड और ऊपरी दोआब के में बोली जाती है? तो उधर आप देखेंगे खड़ी खड़ी बोली जो है प्रयोग में लाई जाती है, ठीक है, याद रखिएगा इसको। ये देखिए N R E G P क्या है, तो ये क्या है, ये राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना है जिसे मनरेगा कर दिया गया था बाद में, तो ये वही है, ठीक है। एक कृषि खेत के मापन में सर्वोत्तम जो विधि है वो क्या है, वो सर्वोत्तम विधि क्या है खेत मापने की, तो जरीब द्वारा नापते हैं, देखा होगा आपने। जिस समिति की संस्तुति पर देश में पंचायती राज को लागू किया गया, तो ये बलवंत राय मेहता थे, जो 1957 में इन्होंने बताया था, ठीक है, याद रखिएगा। इन्होंने तीन स्तरीय पंचायत समिति की बात की थी। पंचायत को कौन से संविधान से स्वशासन इकाई के रूप में संगठित किया गया, तो ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ध्यान रखिएगा, ठीक है, बहुत बार पूछा गया है ये। पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है, तो पंचायत व्यवस्था ग्रामीण, अब आप इसको पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि कौन सा सही, इसमें से कौन सा सही नहीं है। तो देखिए ये, ये जो है ना, ये 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी नहीं हुआ था, ये यही गलत है, ठीक है। ये 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था, ठीक है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे।
ठीक है, उन्नीस सौ तिरानबे, ध्यान रखिएगा ये चौबीस अप्रैल को हुआ था, पंद्रह अगस्त नहीं। निम्नलिखित में से कौन तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है? तो पंचायती राज ही है, तृणमूल यानी जमीनी स्तर से जुड़ा हुआ। भारत के योजना आयोग के संबंध में आप देखिए, योजना आयोग के संबंध में क्या सही है, तो सबसे पहला जो लिखा है वही सही है कि इसका उल्लेख नहीं है, तो यही सही हो गया। और ये भी पढ़ेंगे तो भी आपको ये सही लगेगा, यानी कि इसमें देखा जाए तो सारे सारे तो नहीं सही हैं, सबकी सिम वो है, यही ए वाला है जो इसमें पहले ही पढ़ लेंगे तो यही समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। आर्थिक नियोजन विषय किसमें है? तो आर्थिक नियोजन का जो विषय है वो किसमें है भाई? आर्थिक नियोजन राज्य भी करता है तो केंद्र भी करता है, तो यानी ये समवर्ती सूची में है। गेहूं में बौनेपन के लिए जो जीन है वो कौन सा है? नोरिन टेन, याद रखिएगा, एकदम फैक्ट, ठीक है, एकदम फैक्ट ही है, याद रखिएगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1965 में हुई थी, ठीक है। ऑपरेशन फ्लड सेकंड ये किसके लिए है? ये दुग्ध आपूर्ति के लिए ही है ये, ठीक है, याद रखिएगा, ऑपरेशन फ्लड सेकंड, ठीक। सूची इसमें निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? खरीफ की फसल कौन सी नहीं है? तो चना है जो खरीफ की नहीं है, वो रबी की है, बाकी सब खरीफ की है, ठीक है, याद रखिएगा। इसमें देखिए मैचिंग में आ गया, इसमें इसको छोटा कर देते हैं, आपके देख लीजिएगा आप इसमें। देखिए इसमें क्या है, ये सर्व शिक्षा अभियान, भारत साक्षरता अभियान, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड ये 1987 में चला गया, तो सी का वन जहाँ पर आप देखिए टिक टिक मार दीजिए, ठीक है, पहले ही आपका क्वेश्चन पकड़ में आ जाएगा आंसर। तीसरे का ए का तीन, यानी कि सर्व शिक्षा अभियान 2001, साक्षर भारत मिशन 2009 और राष्ट्रीय साक्षरता मिशन दो हज़ार उन्नीस सौ अठासी। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन हो गया। संगम का उद्देश्य क्या है? संगम का उद्देश्य है विकलांगों की सहायता। ये प्रश्न यूपी आर ओ आर ओ में पूछा गया था ये, ठीक है, आर ओ आर ओ का जो एग्जाम हुआ था उसमें ये प्रश्न पूछा गया है कि संगम योजना क्या है, ठीक। 25 सितंबर 2014 को प्रारंभ की गई दीनदयाल अंत्योदय योजना किससे संबंधित है? तो ये ग्रामीण और शहरों में कौशल विकास से संबंधित है ये, ठीक है, ग्रामीण विकास में कौशल से संबंधित। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो ये जनवरी 2014 में प्रारंभ की गई थी, ध्यान रखिएगा इसको। इसमें 500 से 750 के बीच दिए जाते हैं, ठीक है, मैक्सिमम 750 है और 500 की दिया जाता है। अभी कुछ बढ़ाने की बात चल रही थी, पता नहीं बढ़ा कि नहीं, आप बताइए कमेंट करके, बढ़ा है क्या? द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश का में शुभारंभ कब हुआ था? तो ये 2001 में हुआ था, याद रखिएगा इसको, कब हुआ था? 2001 में, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, ठीक है, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।
तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही मैं जितने भी इसके mocktest हैं, पंद्रह mocktest हैं, तो एटलीस्ट पंद्रह तो करवा ही दूंगा मैं। मैथ्स वाला मैं देखता हूँ, मैथ्स वाले के लिए बड़ा टाइम ज़्यादा लग जाएगा। ये अभी जैसे बीस पच्चीस मिनट में हो गया, उसको कराने में फिर आपको बताऊंगा नहीं, सिर्फ आंसर आंसर बताने में कोई फ़ायदा नहीं है। अगर थोड़ा उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा, तो उसमें क्या है टाइम ज़्यादा चला जाएगा, वो फिर एक घंटे से ज़्यादा हो जाएगा वीडियो। तो चलिए ठीक है, ये आप उसको कर लीजिएगा उससे। और इसमें जो है ये जीएस वाला पोर्शन ये पूरा जितना भी है वो कवर हो जाएगा आपका। तो ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।